सर्वप्रथम तो AIPPA ने मुझे अपने मंच पर बोलने का जो मौका दिया है, उसके लिए मैं हृदय से उनको धन्यवाद देता हूँ। और मैं ये कहता हूँ कि पत्रकारिता से जुड़ कर के मुझे समाज के हर वर्ग के लोगों से मिलने का जो मौका मिला, इससे मेरा एक नया मेरे जीवन को दिशा निर्देश मिला है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार आपका ये कार्य है जो जन जन से लोगों के दिलों की बात निकाल करके सभी लोगों के बीच में प्रसारित कर रहे हैं। इसके लिए एक बार मैं पुनः AIPPA को धन्यवाद देता हूँ कि मैं ही नहीं, बहुत सारे लोग आपसे जुड़े हैं जो संतुष्ट हों और सभी एक मत होकर के एक नई सरकार बनाने का जो विचार बनाए हैं, योगी जी को पुनः एक बार प्रदेश की कमान सौंपी जाए तो सौंपने के लिए कटिबद्ध है और हम सभी लोग साथ दे रहे हैं और हम लोग साथ देंगे। धन्यवाद, नमस्ते।
मैं संतोष देव गिरी मिर्जापुर से AIPPA यानी all India progressive politics association जो बात करता है प्रगतिशील राजनीति की, प्रगतिशील समाज के प्रगतिशील मुद्दों पर। आज हम जन सरोकार से जुड़े हुए मुद्दों पर एक ऐसे शख्सियत से रूबरू करा रहे हैं जो मिर्जापुर जनपद के पत्रकारिता के आधार स्तंभ कहे जाते हैं। तकरीबन तीन दशक से पत्रकारिता के क्षेत्र में सक्रिय होने के साथ साथ प्रतिष्ठित समाचार पत्र आज हिंदी दैनिक से जुड़े रहे हैं। इसी के साथ ही आप जन सरोकार के मुद्दों पर आदिवासी समाज के क्षेत्रों में आदिवासी पिछड़े वंचित लोगों के सेवा भाव में भी लंबे समय से जुड़े रहे हैं। हम उनसे मिलते हैं, सर्वप्रथम उन्हीं से उनका परिचय प्राप्त करते हैं और अन्य मुद्दों पर उनसे चर्चा करते हैं।
नमस्ते। सर्वप्रथम तो AIPPA ने मुझे अपने मंच पर बोलने का जो मौका दिया है, उसके लिए मैं हृदय से उनको धन्यवाद देता हूँ। और मैं ये कहता हूँ कि पत्रकारिता से जुड़ कर के मुझे समाज के हर वर्ग के लोगों से मिलने का जो मौका मिला, इससे मेरा एक नया मेरे जीवन को दिशा निर्देश मिला है। और मैं एक सही और गलत का निर्णय लेने में अपने आप को सक्षम भी मानता हूँ। और राजनीति के दृष्टिकोण से जनपद की राजनीति में मैंने एक लंबे अंतराल तक बड़े उतार चढ़ाव देखे हैं हैं। यहाँ जो मौजूदा समय में माननीय राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री हैं, जिन्होंने बड़ी ही धैर्यता और गंभीरता के साथ भारतवर्ष के गृह मंत्री का कार्यकाल संभाला।
uttar pradesh के मुख्यमंत्री रहे, जन देश के विभिन्न अच्छे विभागों के वो मंत्री रहे। मिर्जापुर में शिक्षा मंत्री के तौर पर उन्होंने जो ऐतिहासिक कार्य किया, वो जो आज तक भुलाया नहीं जा सकता। सबसे बड़ी बात है कि मैं इन लोगों के सानिध्य में रह कर के उन सारी चीज़ों को समझा हूँ, जाना हूँ और आज के परिप्रेक्ष्य में जो राजनीतिक दृश्य दिखाई दे रहा है, उसको देख करके मैं बहुत ही अपने आप को अच्छा महसूस कर रहा हूँ कि आज जनता जागरूक हो चुकी है। उसको अब ये नहीं बरगलाया जा सकता है कि हम आपके हैं या आप हमारे हैं। जनता जानती है कि कौन हमारा है, कौन हमारा नहीं है। उनको व्यापक पैमाने पर जो लालच वाली या व्यवस्थाओं वाला आश्वासन देकर के लोग राजनीति में अपने पक्ष में मतदान करने के लिए बात कर रहे हैं, लेकिन आज हर व्यक्ति कह रहा है कि हमने देखा है, हमने पाया है, हमने मिर्जापुर में ही रह करके मैंने महसूस किया है कि कौन सरकार अच्छी है, कौन सरकार बुरी है।
प्रमोद जी, अक्सर चुनाव के दौरान बात होती है प्रगतिशील राजनीति की, प्रगतिशील समाज की और खास करके स्थानीय समस्याओं, स्थानीय मुद्दों की, लेकिन जैसे ही चुनाव समाप्त होता है स्थानीय मुद्दों को लोग भुला दे। आखिरकार ऐसा क्यों होता है, क्या वजह होती है?
देखिए, ये तो गैर भाजपाई सरकारों की बातें कर रहे हैं आप, जो कि चुनाव के बाद स्थानीय मुद्दों की बात कर रहे हैं आप। सपा की सरकार थी, मिर्जापुर में एक ज़माना था कि नगर छोड़ करके यदि आप मध्य प्रदेश की तरफ बढ़ें तो ड्रमंडगंज तक आप बाइक से चल ही नहीं सकते, फोर व्हीलर की बात ही छोड़िए। और उस दौरान हमको अच्छी तरह याद है कि राज्य मंत्री थे माननीय कैलाश चौरसिया जी सपा के, वो जा रहे थे मैहर दर्शन करने के लिए, ड्रमंडगंज में वहाँ के लोगों ने रोक लिया था और एक घंटे तक रोके रखा। क्यों? उनसे कोई दुश्मनी नहीं थी, वो मंत्री थे, उनका दायित्व था, उन्होंने आश्वासन दिया था कि जनपद के विकास में मैं काम करूँगा, लेकिन सड़कें एकदम बुरी हालत में थी। आम लोग साइकिल से चल करके गिर करके चुटहिल हो रहे थे। आक्रोशित थी जनता और रोक लिया उन्होंने, बड़ी मुश्किल से वो गए। लेकिन आज का दृश्य, आज मिर्जापुर से लेकर के ड्रमंडगंज नहीं, भैंसोड़ बलाय पहाड़ तक, एमपी के बॉर्डर तक एकदम चमचमाती हुई सड़क है जिस पर फर्राटे मारते हुए लोग जा रहे हैं। तो एक चुनावी वादा था योगी का ना, उन्होंने पूरा किया है। हमारे नगर विधायक रत्नाकर मिश्रा जी हैं, उन्होंने जनपद में की बात छोड़िए, नगर विधानसभा के अपने क्षेत्र में बहुत सारे कार्य कराए हैं। विंध्याचल के विकास को लेकर के उन्होंने बहुत बड़े बड़े कदम उठवाए हैं। विकासखंड कोन के लोगों को कचहरी आने में बहुत प्रॉब्लम होती थी। उन्होंने एक गांव है गंगा जी के किनारे कोल्हुआ से लेकर डीएम घाट तक पीपा पुल दिया, जिसको लेकर के पूरी जनता इस समय कम से कम दो दर्जन से ज़्यादा गांवों की जनता को लाभ पहुंचा है और सभी रत्नाकर मिश्रा की जय जयकार कर रहे थे। इसको हम कहा कहते हैं कि वो जो आपने कहा कि चुनाव के समय किए गए वादे को लोग भुला देते हैं, लेकिन भाजपा ने नहीं भुलाया, रत्नाकर मिश्रा ने नहीं भुलाया है, योगी ने नहीं भुलाया है। आज यही कारण है कि रत्नाकर मिश्रा के समर्थन में एक जनसैलाब उभड़ा उमड़ा रहता है और हर जगह जय जयकार के नारे योगी और मोदी के लग रहे हैं। चाहे हिंदू हों चाहे मुसलमान हों, सभी धर्मों के लोगों के प्रति में मोदी योगी के प्रति प्रेम है, अपार श्रद्धा है।
आप प्रमोद जी पत्रकार हैं, आपका भी अधिकार है मताधिकार। सात मार्च को यहाँ विधानसभा का चुनाव के मध्य मतदान होना है, आप किन मुद्दों को लेकर मतदान करेंगे, आपकी प्राथमिकता क्या होगी?
देखिए, हमने अपना जो लक्ष्य तय कर रखा है अपने जनपद के विकास का, और जो केवल और केवल योगी जी ही कर सकते हैं, उनका एक बार पाँच साल के लिए पुनः सरकार बनना हमारे जनपद के लिए समझ लिए अमृत का काम करेगा। जैसे एकदम ठंडी ऋतु में यदि बरसात होती है तो किसान ये नहीं कहते कि पानी बरस रहा है, हमको शीत लग रही है, वो ये कहते हैं कि ये अमृत बरस रहा है। उसी तरह आज इस चुनावी माहौल में जो योगी जी का संकल्प पत्र है वो अमृत के समान है। जितने कार्य किए गए हैं उन कार्यों को आगे बढ़ाने के लिए व्यक्ति को वक्त की ज़रूरत होती है, और व्यक्ति को वक्त नहीं मिला तो वही फुस पटाखा वाली बात हो जाती कि हमने वादा किया था पूरा नहीं किया इन्होंने, हमने वक्त ही नहीं दिया इनको, तो ये क्या पूरा करेंगे। हाँ, ये समय है हमारा, हम मत दे करके इनको पुनः वक्त देंगे, जिससे हमारे जनपद का बहुत तगड़ा विकास हो। हमारा जनपद ऐतिहासिक है, सामाजिक है, धार, धार्मिक है, जिसमें विंध्याचल है, चुनार है, सतीशगढ़ है, एक से एक पर्यटन स्थल है जहाँ पर लोग हजारों की संख्या में लोग बाहरी लोग आते हैं। मिर्जापुर के अंदर बड़े बड़े बांध हैं जिसके जल से लोग जब बारिश के समय नहाते हैं या अभी बिना बारिश के लोग जाते हैं, वहाँ मस्ती लेते हैं। ये व्यवस्थाएं प्रकृति ने हमको प्रदान की है। उन व्यवस्थाओं को जो समृद्ध सरकार आती है उसको और सुंदर बनाती है, जो योगी जी बना रहे हैं।
हमारे इस AIPPA के प्रगतिशील मुद्दों को लेकर चलाए जा रहे मुहिम के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, आपका क्या मत है?
बहुत बढ़िया, बहुत शानदार आपका ये कार्य है जो जन जन से लोगों के दिलों की बात निकाल करके सभी लोगों के बीच में प्रसारित कर रहे हैं। इसके लिए एक बार मैं पुनः AIPPA को धन्यवाद देता हूं कि मैं ही नहीं बहुत सारे लोग आपसे जुड़े हैं जो संतुष्ट हों और सभी एक मत होकर के एक नई सरकार बनाने का जो विचार बनाए हैं, योगी जी को पुनः एक बार प्रदेश की कमान सौंपी जाए तो सौंपने के लिए कटिबद्ध है और हम सभी लोग साथ दे रहे हैं और हम लोग साथ देंगे। धन्यवाद, नमस्ते।
धन्यवाद।